हेलो एवरीवन, मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है और आज मैं आपके लिए लाई हूँ बहुत ही टेस्टी Chicken Biryani की रेसिपी। Chicken Biryani खाना तो सबको बहुत पसंद है, लेकिन इसे बनाना कैसे है देखेंगे आज मेरी इस वीडियो में। बहुत ही कम मसालों में और आसान तरीके से मैंने ये बिरयानी बनाया है और ये खाने में भी बहुत ही लाइट है। तो चलिए आज की ये सुपर टेस्टी Chicken Biryani की रेसिपी शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक के जी चिकन लिया है, क्योंकि मैं आज बिरयानी थोड़ा ज़्यादा क्वान्टिटी में बना रही हूँ, इसलिए मैंने सारे जो इंग्रेडिएंट्स है उनका भी क्वान्टिटी ज़्यादा ही रखा है। अभी हम करेंगे चिकन को मैरिनेट। तो मैरिनेशन के लिए मैंने यहाँ पे एक बोल लिया है, इसमें हम डालेंगे एक कप दही। तो मेज़रमेंट के लिए आप घर का कोई भी एक चाय पीने का कप ले लें, उसी कप का एक कप दही डालें। फिर इसमें डालेंगे एक चम्मच अदरक का पेस्ट, एक चम्मच लहसुन का पेस्ट, एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, एक छोटा चम्मच बिरयानी मसाला। तो मार्केट में अभी बहुत सारे ब्रांड्स का बिरयानी मसाला अवेलेबल है, आप अपने पसंद के हिसाब से कोई भी ब्रांड को चूज़ कर लें। और इसमें जाएगा आधा चम्मच गरम मसाला, दो चम्मच तेल, मैंने यहाँ पे सरसों का तेल लिया है। और लास्ट में हम डालेंगे एक चम्मच नमक। तो अब इन सारी चीज़ों को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। आप चाहे तो चिकन के ऊपर एक एक इंग्रेडिएंट डाल के फिर आप चिकन को मैरिनेट कर सकते हैं, लेकिन मुझे ऐसे पसंद है, इससे मुझे लगता है कि चिकन को मैरिनेट करना बहुत आसान होता है। सारे मसालों को अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसमें डालेंगे चिकन। तो एक एक करके सारे चिकन को इस मसाले में डाल के हमें अच्छे से इसे मैरिनेट कर लेना है। बिरयानी के लिए चिकन का पीसेस को मैंने बड़े साइज में रखा है। मेजरमेंट के हिसाब से मैंने दस प्लेट बिरयानी के लिए दस पीस चिकन लिया है। तो एक एक करके सारे चिकन को मसाले में डालने के बाद इसे हमें अच्छे से मैरिनेट करना है। और ये मैंने चिकन को मसालों के साथ अच्छे से मैरिनेट कर लिया है। तो अभी हम इसे ढक के दो घंटे के लिए फ्रिज में रखेंगे। बाहर इसे ना रखें, नहीं तो चिकन ख़राब हो सकता है। फ्रिज में इसे रखें। मैरिनेशन के बाद चिकन को आप जितना देर के लिए रेस्ट पे रखेंगे, चिकन उतना ही सॉफ्ट और जूसी बनेगा। दो घंटे के बाद पहले हम चिकन को प्रिपेयर कर लेंगे और इसके लिए कढ़ाई में चार से पाँच बड़े चम्मच तेल डालेंगे। उससे पहले हम कुछ आलू फ्राई कर लेंगे। तो मैंने मीडियम साइज़ के आलू को दो हिस्सों में काट कर पहले से पानी में अच्छे से उबाल लिया है। बिरयानी में आलू का साइज़ थोड़ा बड़ा रहता है, लेकिन मेरे घर पे सब लोग ऐसे पसंद करता है, इसलिए मैंने ऐसे लिया है। आप चाहे तो थोड़े बड़े आलू का भी यूज़ कर सकते हैं। तो एक एक करके ना हम सारे आलू को ऐसे तेल में डाल देंगे और इसे तब तक फ्राई करेंगे जब तक कि इसको ऊपर एक गोल्डन कवर ना आ जाए। गैस को मीडियम टू हाई फ्लेम पे रखते हुए आलू को धीरे धीरे फ्राई करते जाए। और अभी ना इसके ऊपर एक चुटकी भर नमक डालेंगे और फिर हम इसे थोड़ा पलट देंगे। और देखिए आलू में अभी एक गोल्डन कलर आ रहा है। तो चारों तरफ से हम आलू को ऐसे ही फ्राई कर लेंगे। बहुत लोगों को बिरयानी में आलू पसंद नहीं है, तो ये ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद है तो आप इसे डालें या फिर आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। और आलू को पकाना कैसे है वो भी मैं आपको बताती हूँ। तो जब आप आलू को बॉईल करें तब आलू को आप छिलके के साथ बॉईल करें, फिर इसमें पानी और एक चम्मच नमक डाल के आधे घंटे के लिए आप उसे उबलने के लिए छोड़ दें। आधे घंटे के बाद गैस को ऑफ कर दें और जब आलू ठंडा हो जाए तब आप आलू का छिलका निकाल दें। और यहाँ पे देखिए आलू बिल्कुल बढ़िया तरीके से फ्राई भी हो चुका है और अब हम इसे कढ़ाई से निकाल लेंगे। तो आलू फ्राई होकर बिल्कुल रेडी है, ये देखिए। तो इसे हम एक साइड पे रखेंगे और अब हम चिकन बना लेंगे। कढ़ाई में जितना तेल बचा हुआ है इसी में हम चिकन को प्रिपेयर कर लेंगे। और सबसे पहले हम इसमें डालेंगे दो तेज़पत्ता जिसे मैंने तोड़ लिया है, और एक छोटा चम्मच जीरा, दो दालचीनी का टुकड़ा, तीन छोटी इलायची और तीन लौंग। गैस को बिल्कुल लो फ्लेम पे रखते हुए मसालों को थोड़ा सा भून ले और फिर हम इसमें डालेंगे दो मीडियम साइज़ का प्याज बारीक काट के। अभी गैस को मीडियम टू हाई फ्लेम पे रखें और प्याज को गोल्डन कलर आने तक भूनते जाएं। और ये देखिए बिल्कुल ऐसा गोल्डनिश कलर हमें चाहिए, बिल्कुल बेरेस्ता जैसा। प्याज अच्छे से फ्राई होने के बाद इसमें हम डालेंगे एक बड़ा चम्मच लहसुन का पेस्ट और एक बड़ा चम्मच अदरक का पेस्ट। अदरक लहसुन का पेस्ट डालने के बाद मीडियम टू लो फ्लेम पे इसे पाँच से छः मिनट के लिए अच्छे से भून ले और इसे आप तब तक भूनें जब तक कि इसमें जो एक कच्चा रॉ स्मेल होता है वो ख़त्म ना हो जाए। और ये देखिए ग्रेवी के ऊपर से अभी तेल भी निकल रहा है, इसका मतलब कि मसाला अच्छे से पक चुका है। तो इसमें अभी हम डालेंगे एक बड़ा चम्मच हल्दी का पाउडर और एक बड़ा चम्मच Kashmiri red chilli powder. Kashmiri red chilli powder तीखा नहीं होता है, लेकिन इससे कलर बहुत बढ़िया आता है। अगर आपको थोड़ा तीखा चाहिए तो आप इसमें नॉर्मल चिली पाउडर भी डाल सकते हैं। तो सारे मसालों को हमने अच्छे से भून लिया है और मसाला जल ना जाए इसके लिए हम इसमें डालेंगे एक चौथाई कप पानी। ग्रेवी में पानी डालने के बाद तो इसे एक से दो मिनट के लिए भून ले। और अभी देखिए ग्रेवी का जो क्वांटिटी है वो थोड़ा थिक हो गया है। और इसी स्टेज पे हम इसमें डालेंगे मैरिनेटेड चिकन जो हमने दो घंटे के लिए रेस्ट पे रखा था। और ये मैंने कढ़ाई में चिकन डाल दिया है और बोल में बचा हुआ जो मसाला है इसे वेस्ट ना करें, स्पैचुला या फिर हाथों के हेल्प से ऐसे निकाल के कढ़ाई में डाल दे। और अभी हम चिकन को हाई फ्लेम पे 10 से 15 मिनट के लिए अच्छे से भुनेंगे। मैरिनेटेड चिकन बहुत ही सॉफ्ट होता है, इसलिए मसालों के साथ मिक्स होने के बाद आप इसे ढक के ना पकाएं, नहीं तो ये ओवर कुक हो सकता है। और इस चिकन को पकाते हुए हम इसमें पानी का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करेंगे, क्योंकि चिकन में भी थोड़ा पानी रहता है और इसमें हमने दही वगैरह डाला है तो चिकन अपने आप में एक पानी छोड़ेगा। तो एक से दो मिनट छोड़ छोड़ के हमें इसे लगातार ऐसे चलाते हुए अच्छे से भून लेना है। पंद्रह से बीस मिनट हाई फ्लेम पे भूनने के बाद अभी हम इसे ढक के पकाएंगे। तो चिकन को आप ऐसे ऊपर से कवर कर दें और इसे पाँच मिनट के लिए छोड़ दें। पाँच मिनट के बाद हम इसका ढक्कन खोलेंगे और ये देखिए चिकन ने पानी रिलीज़ किया है। और अभी हम इसे अच्छे से एक बार चला लेंगे ताकि ये नीचे से चिपक ना जाए। मिक्स करने के बाद चिकन को हम फिर से पाँच मिनट के लिए ढक देंगे और फिर से चार से पाँच मिनट के बाद इसका ढक्कन खोलें। और ये देखिए देखने से कितना टेस्टी लग रहा है ना। तो आप देख सकते हैं कि चिकन ने कितना पानी छोड़ा है। तो अभी गैस को हाई फ्लेम पे रखते हुए चिकन को चलाते जाएं। इस चिकन में हमें ग्रेवी का ज़रूरत नहीं है, इसीलिए हम इसे हाई फ्लेम पे रखते हुए बार-बार चलाते जाएंगे ताकि जो एक्स्ट्रा पानी या फिर ग्रेवी है वो एब्जॉर्ब होके थोड़ा ड्राई हो जाए चिकन। तो आपने देखा कि ये चिकन मसाला बनाते हुए हमने इसमें कुछ ज़्यादा मसालों का इस्तेमाल भी नहीं किया, बहुत सिंपल मसालों से हमने इसे बनाया है। और ये देखिए बिल्कुल ऐसे ही ड्राई ड्राई चिकन हमें चाहिए।
बिरयानी के लिए चिकन मसाला बिल्कुल रेडी है और अभी हम गैस को ऑफ़ कर देंगे। और ये जो आप एक्स्ट्रा ग्रेवी देख रहे हैं ना, ठंडा होने के बाद ये भी थोड़ा ड्राई हो जाएगा। गैस को ऑफ़ कर दे और ये चिकन मसाला का कढ़ाई को हम एक साइड पे रखेंगे और अब हम जाएंगे दूसरी तरफ। और इस तरफ मैंने एक बड़े से बर्तन में पानी को गर्म होने के लिए छोड़ा था और अभी हम इसे चेक करेंगे। तो ये देखिए उबाल आना शुरू हुआ है और इस स्टेज में हम इसमें डालेंगे दो चम्मच नमक और इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच शाही जीरा, एक जावित्री का फूल और तीन छोटी इलायची। और इसमें एक छोटा चम्मच भर के घी डालेंगे। आप घी की जगह इसमें तेल भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं प्रीफर करूँगा कि आप इसमें घी डालें, इससे ना बिरयानी का जो खुशबू है वो बहुत ही अच्छा आता है। चार से पाँच ड्रॉप डालेंगे मीठा अतर यानी बिरयानी एसेंस। बस सारी चीज़ें डालने के बाद एक चम्मच की मदद से मिला दे और फिर हम इसमें डालेंगे चावल। तो चावल को मैंने अच्छे से धोकर एक घंटे के लिए इसे मैंने सोख करके रखा था। चावल को उबालने से पहले एक से डेढ़ घंटे के लिए इसे आप पानी में सोख करके रखें, इससे चावल बहुत ही लंबा और खिला खिला बनता है। और यहाँ पे मैंने चावल का क्वांटिटी रखा है वन एंड हाफ के जी यानी डेढ़ के जी चावल लिया है मैंने। और यहाँ पे ना मैंने तेज़ पत्ता डालना भूल गया था और इसे मैं अभी डाल देती हूँ। गर्म पानी में खड़ा मसाला और चावल डालने के बाद एक बड़े चम्मच की मदद से इसे हल्के हाथों से एक बार मिला दे, बहुत ज़्यादा ज़ोर से ना मिलाए नहीं तो चावल टूट सकता है। और फिर चार से पाँच मिनट के लिए हम चावल को ढक के पकाएंगे और चार से पाँच मिनट के बाद तुरंत ही हम इसका ढक्कन खोलेंगे और एक बार चेक कर लेते हैं कि चावल अच्छे से पका है कि नहीं। चावल ऊपर से तो थोड़ा पका है लेकिन अंदर से अभी भी ये बहुत हार्ड है, तो इसे हम फिर से पाँच से सात मिनट के लिए ढक देते हैं। चावल को हमें नाइन्टी परसेंट ही पकाना है, इससे ज़्यादा आप इसे ना पकाएं। और अभी आप सोचेंगे कि आपको पता कैसे चलेगा कि चावल नाइन्टी परसेंट पका है कि नहीं, तो जब भी आप चावल को उंगलियों में तोड़ के चेक करेंगे तो आपको देखना है कि चावल ऊपर से पका है और अंदर से थोड़ा सा कच्चा रहेगा, मतलब कि थोड़ा सा हार्ड रहेगा और बाकी ऊपर में एकदम सॉफ्ट हो जाएगा। बस तब आप फटाफट से गैस को ऑफ कर दे और चावल को छान ले। तो आप चाहे तो छलनी में छाने या फिर कोई स्ट्रेनर से ऐसे स्ट्रेन कर दे पानी को। अभी हम जाएंगे बिरयानी के मेन पार्ट में यानी कि लेयरिंग के लिए। लेयरिंग के लिए मैंने यहाँ पे लिया है बेरेस्ता। तो ये घर पे फ्राई किया हुआ बेरेस्ता है। आप चाहे तो मार्केट से रेडीमेड बेरेस्ता का भी यूज़ कर सकते हैं या फिर आप बेरेस्ता को स्किप भी कर सकते हैं। और मैंने लिया है बिरयानी मसाला, शाही गरम मसाला, केसर वाला दूध। तो केसर का स्टैंड को गरम दूध में थोड़ा सोख करके रखने के बाद ये दिखने में कुछ ऐसा लगेगा। और यहाँ पे मैंने घी को थोड़ा मेल्ट कर लिया है। तो इन सारी चीज़ों को हम बिरयानी की लेयरिंग में यूज़ करेंगे। और अभी इसे हम साइड पे रखते हैं। और ये वही बर्तन है जिसमें मैंने चावल उबाला था और इसमें मैंने थोड़ा सा घी को स्प्रेड कर लिया है और इसी में हम लेयरिंग करेंगे। तो पहले हम इसमें थोड़ा चावल डालेंगे।
चावल डालने के बाद एक चम्मच या फिर एक स्पैचुला के हेल्प से चावल को अच्छे से फैला ले चारों तरफ से और एक लेयर बना ले। और अभी इसके ऊपर हम थोड़ा थोड़ा करके पहले डालेंगे बिरयानी मसाला। तो मैंने यहाँ पे आधा चम्मच बिरयानी मसाला डाला है। फिर इसके ऊपर डालेंगे आधा चम्मच शाही गरम मसाला और चावल के ऊपर से ना चारों तरफ से ऐसे फैलाते हुए आप इसे डालें। फिर इसके ऊपर से स्प्रेड करेंगे केसर वाला दूध। और केसर वाले दूध में ना आप चाहे तो थोड़ा सा फूड कलर भी ऐड कर सकते हैं, मैंने नहीं किया है। अगर आप चाहे तो आप थोड़ा सा ऑरेंज फूड कलर इसमें ऐड कर सकते हैं, तो देखने में थोड़ा सुंदर लगता है। एक मुट्ठी भर बेरिस्ता को स्प्रेड करेंगे और फिर इसमें जाएगा चिकन। तो ये मैंने एक एक करके चिकन डाल दिया है, साथ में थोड़ा ग्रेवी भी मैंने इसमें डाला है। इसके बाद हम इसमें डालेंगे आलू, जिसे मैंने पहले से फ्राई करके रखा था, और ये मैंने एक एक करके आलू डाल दिया है। लास्ट इसके ऊपर से हम डालेंगे दो चम्मच घी। तो बस एक लेयर बिरयानी का रेडी है। तो अभी हम दूसरे लेयर को रेडी करेंगे। तो सेम तरीके से ऊपर हम चावल डालेंगे। चावल डालने के बाद चम्मच की मदद से चावल को फैला लें और फिर हम इसके ऊपर डालेंगे आधा चम्मच बिरयानी मसाला, आधा चम्मच डालेंगे शाही गरम मसाला। तो मसालों को आप चारों तरफ से डालें ताकि कोई भी साइड छूट ना जाए। और अब इसमें जाएगा केसर वाला दूध। तो चार से पाँच चम्मच इसमें केसर वाला दूध डालें। इसके बाद हम इसमें डालेंगे मुट्ठी भर बेरेस्ता यानी कि फ्राइड ऑनियन। दो चम्मच इसमें जाएगा घी और फिर से हम इसमें चिकन डालेंगे। तो ये मैंने एक एक करके चिकन डाल दिया है। तो आधा चिकन हम फर्स्ट लेयरिंग में डालेंगे और आधा चिकन हम सेकंड लेयरिंग में डालेंगे। बचा कुचा जो ग्रेवी है इसे भी हम चिकन के ऊपर डालेंगे। और अब फिर से हम इसमें चावल का एक लेयरिंग करेंगे और लास्ट बचा हुआ जो चावल है इसे हम चिकन के ऊपर डाल देंगे। चम्मच की मदद से इक्वल इसे हम स्प्रेड करेंगे। एक चम्मच भर के डालेंगे बिरयानी मसाला। तो मुझे मेज़रमेंट का आइडिया है इसलिए मैं ऐसे ही डाल दे रही हूँ, आप चम्मच की हेल्प से डालें। बिरयानी मसाले के बाद आप इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच शाही गरम मसाला। फिर इसमें जाएगा केसर वाला दूध। तो ये जो बचा कुचा केसर वाला दूध है इसे हम ऐसे स्प्रेड करके डाल देंगे। मुट्ठी भर बेरेस्ता डालेंगे और फिर इसमें डालेंगे चार बड़ा चम्मच घी। और ये गया घी। तो मैंने ना इस लेयर में चिकन के साथ आलू रखना भूल गया था, तो इसलिए अभी मैं चावल के अंदर आलू को ऐसे रख देती हूँ। तो एक एक करके मैंने सारे आलू को रख दिया है और ये गया लास्ट आलू। तो बस अब इसके ऊपर हम डालेंगे बिरयानी एसेंस। छः से सात ड्रॉप बिरयानी एसेंस डाल दें और फिर इसमें डालेंगे हम चार बड़ा चम्मच केवड़ा वाटर और चार बड़ा चम्मच रोज़ वाटर। तो अभी हम बिरयानी को आधे घंटे के लिए दम पे रखेंगे और इसलिए इसका ढक्कन को सील करना ज़रूरी है। तो मैंने यहाँ पे फॉयल पेपर का यूज़ किया है। बहुत लोग आटे की मदद से ढक्कन को सील करते हैं, लेकिन वो बहुत लंबा चौड़ा प्रोसेस होता है, इसलिए इजी तरीके से आप ऐसे एल्यूमिनियम शीट को ऊपर से कवर कर दें और फिर आप ढक्कन को लगा के आप इसे दम पे रख दें।
तो चारों तरफ से इसे मैंने एल्यूमिनियम फॉइल से सील कर दिया है और अब इसके ऊपर से रखेंगे ढक्कन। तवा को मैंने पहले से ही गर्म होने के लिए गैस पे छोड़ दिया था और अब हम इस बिरयानी को तवा के ऊपर ऐसे रख देंगे। गैस को लो फ्लेम पे रखें और इसे आधे घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ दें। आधा घंटा हो चुका है तो अब बिरयानी को चेक कर लेते हैं। तो ऐसे ढक्कन को हटा दें और ये जो फॉयल पेपर है इसे भी हम हटा लेंगे। तो ये हमारा इजी तरीके से सुपर टेस्टी chicken dum biryani बनके बिल्कुल रेडी है और इसे मैं आपको चम्मच से निकाल के भी दिखाती हूँ। और आप देख सकते हैं कि चावल बिल्कुल भी टूटा नहीं है और ये कितना खिला खिला बना है। तो गर्मा गर्म Chicken Biryani हम सर्व कर लेंगे। और ये मैंने ऊपर से डाला एक आलू और ये गया चिकन का पीस। तो आप भी ऐसे तरीके से बिरयानी को घर पे ट्राई करें और कैसा बना था मुझे कमेंट पे ज़रूर बताएं। तो अगर आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक एंड SHARE करें और मेरे चैनल को SCRIBE करना ना भूलें। पास ही में बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरे हर एक वीडियो के अपडेट आपको सबसे पहले मिले। देखने के लिए थैंक यू। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में।